ओम सिरी गनीशाय नमदोस्तू एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो जून सुक्रवार के रासी फलके बारे में कि यह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत पर पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाए भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मीडिया आप लोगो से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंश सके चैनल दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए सुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों यदि आप वैवसाय करते हैं या यदि आप नौकरी करते हैं तो निवेश के लिए भी आज आप अवसर ढून सकते हैं यह आपके आर्थिक निवेश के लिए अच्छा हो सकता है जिससे आपको आर्थिक लाब प्राप्त होने के अच्छे अफसर प्राप्त हो सकते हैं आज आपका भाग्य भी अच्छा साथ देगा तथा कामकाज के छेत्र में आपको अच्छी सफलता आज प्राप्त हो सकती है जैंदोस्तों चल अचल संपत्ती के द्रश्टी से भी निवेश करना आपके लिए आज बहुती अच्छा हो सकता है इसलिए समय और प्रस्तिती को देखते हुए निवेश का भी आज अवसर तलासें तथा निवेश करें जिससे आपको कामयाभी अच्छी प्राप्त हो और आर्थिक इस्तिती आपकी काफी मजबूत हो दोस्तों साथ साथ कोई अप्रतियासित आए या सायद विरासत आपका इंतजार कर रही है इस आएका अच्छे से प्रियोग करें जैसे किसी यात्रा या ऐसी कतिविदी में जो आपके उदेश से का इसपस्ट अर्थ दें उन विचारों को लोगों को बताएं जो आपके द पुणता का प्रियोग करें अपने केरियर को बढ़ाने और कुछ पैसेवर योजना या रणनीतियां बनाने के लिए यह एक शांदार समय हैं आपके साथ ही और सेयोगी अभी आपकी अच्छी सलाहों को पहचानेंगे दोस्तो रचनात्मक कारों किप्रती आज आपका रुज सुरत बना सकते हैं अपनी कार चमता से दूसरों को आज आप प्रभावित करेंगे कार छेत्र में तरक्की के योग हैं आस्मिक धनलाब भी आज आपको हो सकता है दोस्तों बात कर लेती हैं जाबके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों घरेलू समस्याओं को दूर क अपने आप पर भरोसा करें तथा अपने घर-परीवार के सदस्यों पर भरोसा करें इसलिए घर-परीवार में आपसी समंझस बनाए रखने के प्रत्न करें तथा एक दूसरे पर भरुसा करते हुए किसी भी कार्रे को करें अपनी जिम्मेदारियों को निभाने का पूर्ण प्रियास करते हुए माता-पिता से संबंद मधूर बनाए रखने का प्रियास करें ऐसे व्यक्ति के पास जाएं जिसे जरूत हैं जैसे आपके भाई-बेहन, माता-पिता या पडोसी उन्हें सांते प्रदान करें यह समय सांसारिक और वहवारिक मामलों पर ध्यान केंदरित करने का नहीं बलकि अपने दरश्टिकोन को बदलने और नए विचारों को सोचने का है बहुत से लोग आप से कई मांगी रख सकते हैं इससे आपका अधिकतर समय मल्टी टास्किंग में व्यत्तित होगा बस वही करते रहें जो आप कर रहे हैं और आपको जरूरी सफलता मिलेगी एक नुकसान या दुखद जो अभी सायद आपके परिवार को प्रबावित कर रहा है आपको बेचेन करेगा दोस्तो कारे भार की आज अधिकता से जरूरी कामों को आज समय पर नहीं दे पाएंगे इसलिए किरोद की आज अधिकता रहेगी नकारात्म के विचारों से दूर रहें और अधिकारियों से वाद विवाद करने से बचें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइट के शिरेनी वाली हैं दोस्तो आपको अपने प्रेम जीवन में आज समल कर चलना होगा क्योंकि जरासी भी बात बड़ी हो सकती है और उसका प्रभाब आपके प्रेम जीवन में नकारत्मक रूप से आ सकता है आपकी प्रेम पाने की भी आज मुराद पूरी होगी और ऐसा व्यक्ती आपके जीवन में आएगा जो आपको एक प्रेतम के रूप में प्यार देगा और एक दोस्त के रूप में आपका साथ देगा दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन साबित होने वाला है इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवेशाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवेशाई के गतिविदियां सफल होंगी और कारोबार में धनलाव के इस्तिती रहेगी प्रॉपर्टी और सेयर भजार में निवेश करना अनलाबदायक रहेगा अनावाशक खर्च की भी अधिता रहेगी जिस पर आपको कंट्रोल करना पड़ेगा साथी साथ नौकरी करने वाले जातकों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा विध्यार्तियों के लिए दिन आज का मिला जुला रहने वाला है दोस्तो आज आपके लिए वेपार से संबंदित किसी यात्रा पर जाने के भी योग बनेंगे तोट का चैरी से संबंदित कोई अच्छी खुसकबरी आज आपको प्राप्त हो सकती है साथी साथ जो लोग सरकारी छित्र में नौकरी करते हैं उन्हें जल्द ही सरकारी वाहन अत्वा मकान का शुक मिल सकता है आपकी आमंदनी में अच्छी खासी व्रद्धी आपको आने वाले समय में देखने को मिल सकती है दोस्तो समय आज का आपके केलियर केरे काफी अनुकूल होगा और आपको सरकारी छित्र में काफी फायदा होगा आपको अपने कामों के लिये स्वैम पर ही निर्बन होना होगा ना कि दूसरों पर साथि साथ बेरोजगारों को भी रोजगार के ने अवसर आज प्राप्त होंगे वेपार धंदे में अच्छा लाब मिलने की संभाव न रहेगी लेकिन अनावस्षक घर्चों की भी अधिकता रहेगी शाफधन रहे दोस्तो बात कर लेते हैं जापका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आज आपको किसी तरह के स्वास्त से संबंदित गंभीर समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है इसलिए किसी भी तरह की स्वास्त संबंदित समस्यां उत्पन होने पर समय से उपचार कराना बेह प्रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तों आज आप इश्णान आदी से निर्वत्र होने के बाद एक लोटे में थोड़ा कच्चा दूद लें जिया दोस्तों इसमें आप कुछ बतासे ड दूद को तुलसी पर मा लक्षमी के बीज मंत्र ओम स्रेंग स्रेय नमाहा मंत्र का जाप करते हुए चड़ाएं जिहां दोस्तों ऐसा करने से मा लक्षमी बहुत जल्द प्रसन होंगी और आपके घर में दिन दुगना रात चोगना पैसा आना सुरू हो जाएगा जिहां द लक्षमी का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्वोक्स में जैमा लक्षमी अवश्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद